Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Hemant. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं, जैसे कि आप जानते हैं कल हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें कि CUET PG यानी कि common university entrance test post graduation for pharmacy admission यानी कि एम फार्मा स्टूडेंट के लिए जो फ्यूचर में एम फार्मा करना चाहते हैं, चाहे Non GPAT कैंडिडेट है या फिर GPAT कैंडिडेट है, दोनों कैंडिडेट के लिए एग्जामिनेशन है। जितने भी अपनी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उन सब में एडमिशन लेने के लिए आपको CUET एग्जामिनेशन PG 2022 देना होगा। अब इसके बारे में हमने डिटेल में बात की थी। आज के इस वीडियो लेक्चर में जो मेन मेरा फोकस रहेगा इसके Syllabus के रिगार्डिंग। काफी सारे स्टूडेंट का मैसेज था कि सर इसका Syllabus जो है वो क्या रहेगा, इसके बारे में डिस्कस कीजिए। उसके साथ, उसी के साथ मैं बताना चाहूंगा, देखिए आपको कहां कहां कौन सी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में कौन कौन सी एम फार्मा किस किस सब्जेक्ट में चलती है, इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे। चलिए, तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही pharma regarding news update, vacancy update, video lectures के लिए जहां आपको मिलती है फार्मा रिगार्डिंग सारी अपडेट। चलिए, तो प्लीज सब्सक्राइब करें ताकि मेरा मोटिवेशन ऐसे ही बढ़ता रहे, आप लोगों के लिए ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो में लाता रहूं। चलिए, तो इंफॉर्मेशन बुकलेट के बारे में कल हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया था। हमने सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ से ये जानी थी कि अगर हम फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हैं यानी कि CUET PG प्रोग्राम में हम एडमिशन लेना चाहते हैं तो एक पोस्ट कोड जो है वो हमें याद करना पड़ेगा। उस कोड के बारे में देखिए यहाँ पे ये फॉर्म फिलिंग के इंस्ट्रक्शन है, वो सब हम देख चुके हैं। तो यहाँ पे आपको बेसिकली मैंने आपको बताया था कि एक कोड के बारे में आपको याद करना पड़ेगा जिससे कि हम फार्मा, फार्मास्यूटिकल सब्जेक्ट का आइडेंटिफिकेशन कर पाए। तो वो को-, कोड क्या रहेगा उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे फर्स्टली आप जाएंगे, जब फर्स्ट पेज पे आपको दिखेगा, यहाँ पे मैं सर्च करके बता देता हूँ। देखिए जस्ट वन मिनट, जी हाँ, देखिए यहाँ पे, चलिए तो यहाँ पे देखिए जैसे कि मैंने आपको कल बताया, जो अगर फार्मेसी के स्टूडेंट है तो उनको एक पोस्ट कोड जो है वो याद रखना पड़ेगा। वो क्या रहेगा, P Q, sorry, P C Q P twenty four जो है वो फार्मेसी स्टूडेंट के लिए जो है पोस्ट कोड रहेगा। तो ये पेपर कोड के बारे में आप जान पा रहे हैं। तो पहला जो आपका पैटर्न है वही आपका पैटर्न होने वाला है। आप देख पा रहे हैं सबसे ज्यादा पैटर्न जो है वो पहले में सेकंड वाले में ही है, जिसमें कि पीजे जीरो टू से लेकर सेवेंटी सेवन तक सारे के सारे कोर्सेज आ रहे हैं। अब सेकेंडली आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सर्च करना है अपने पोस्ट कोड के हिसाब से कि कौन सा पोस्ट कोड आपका जो है वो रहने वाला है, कौन सा पेपर कोड रहने वाला है। तो अभी हमने जैसे कि बात की 24 नंबर, कौन सा पेपर है भाई, 24 नंबर जो है आपको सर्च करना है और 24 के अकॉर्डिंग आपको देखना है कि कौन सा फार्मेसी को कॉलेज जो है, कौन सा फार्मेसी के कोर्सेज जो है यहाँ पे चलते हैं। तो P G Q P twenty four पे आप देख पा रहे हैं pharmacology, pharmaceutical chemistry, pharmacognosy, pharmacy, pharmaceutical analysis और फार्मास्यूटिक्स एम जी sorry M pharma PG diploma, यहाँ तक चेक कर लिया। अब आगे आपको क्या करना है, सारा जो पोस्ट कोड है आपको अकॉर्डिंग टू दिस यहाँ पे सेलेक्ट करना है कौन कौन से कोर्सेज चलते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक हम डिस्कस कर चुके थे। अब मेनली हम आज के वीडियो लेक्चर में बात कर रहे हैं, मेनली हमारा फोकस है जो Syllabus के बारे में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं PGQP 24 के बारे में, मतलब अगर आप फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हैं, एम फार्मा कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो फर्स्टली आपको क्या करना पड़ेगा, आपका पेपर का पैटर्न कैसा रहेगा, Syllabus कैसा रहेगा। तो देखिए पार्ट वन में आपके 25 मार्क्स जो है वो एमसीक्यू के आएंगे, जिसमें कि आपकी जनरल इंग्लिश आएगी, जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिक्स, एप्टीट्यूड और एनालिटिकल स्किल, ये सारा पोर्शन आएगा। मतलब कि 100 मार्क्स के आपके क्वेश्चन आएंगे, जिसमें कि 25 मार्क्स के आपके जनरल एप्टीट्यूड से क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट रेस्ट ऑफ 75 मार्क्स के एमसीक्यू जो है वो आपके डोमेन सब्जेक्ट से आएंगे। डोमेन सब्जेक्ट का मतलब है जो आपका स्पेशलाइजेशन है उस सब्जेक्ट से आएंगे, जैसे कि हम कल बात कर चुके हैं और इस पीडीएफ में भी आप देख सकते हैं कि डोमेन सब्जेक्ट के हिसाब से किस हिसाब से रहने वाला है। तो यहाँ पे भी आप सर्च कर सकते हैं, वैसे तो हम यहाँ पे सर्च कर चुके थे, उसके बावजूद मैं आपको एक बार थोड़ा सा बता के आइडिया दे देता हूँ। तो चलिए 24 पे हमें बात करनी, ये वाला देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं। तो 24 एम फार्मा पैटर्न क्या रहेगा, 25 जनरल, 75 डोमेन सब्जेक्ट, त्रिपुरा यूनिवर्सिटी, वो यूनिवर्सिटी के हिसाब से यहाँ पे बता रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको पोस्ट कोड जाली याद रखना है एम फार्मा के लिए P G Q P twenty four. चलिए तो नेक्स्ट 75 जो मार्क्स के आपके क्वेश्चन है वो डोमेन बोले तो फार्मास्यूटिकल रिलेटेड आएंगे। तो यहाँ पे अगर एक बार आप Syllabus देखें तो Syllabus तो बहुत ही ज्यादा लंबा है, बट इतना आप मान के चलिए अगर आप एम फार्मा में एडमिशन ले रहे हैं तो आपका ओवरऑल जो बी फार्मा है वो सारा का सारा डोमेन सब्जेक्ट में आता है, मतलब आपका सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट रिलेटेड रहता है। तो यहाँ पे देखिए फार्मास्यूटिक्स लगभग सारी सूटिक्स यहाँ पे आ गई है। Next pharmaceutical chemistry, organic chemistry का पोर्शन यहाँ पे आ गया है। Next pharmaceutical inorganic chemistry, inorganic chemistry का पोर्शन यहाँ पे आ गया है। नेक्स्ट एडवांस मैथमेटिक्स का भी कुछ पोर्शन जो है वो यहाँ पे है। फिजिकल फार्मेसी यानी कि फार्मास्यूटिक सेकंड का भी पोर्शन यहाँ पे है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री थर्ड ऑर्गेनिक का भी यहाँ पे पोर्शन है, और फार्मास्यूटिकल माइक्रोबायोलॉजी और इसी के साथ फार्मास्यूटिकल एच ए पी यानी कि एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी आपकी यहाँ पे, फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग आपकी यहाँ पे है, फार्मास्यूटिक्स आपकी यहाँ पे है, और डिस्पेंसिंग, फार्मा एनालिसिस, ये यहाँ पे oxidation reduction, non aqueous acid titration, pharmacognosy आपकी यहाँ पे है, एनाटॉमी सेकंड भी आपकी यहाँ पे है, ceutics, pharma analysis second, chemistry, biochemistry, ये सारे सब्जेक्ट जो आपके यहाँ पे रहने वाले हैं। लास्ट में कोग्नोसी और जूरिस्प्रूडेंस जो है वो भी आपका सब्जेक्ट जो है वो रहने वाला है। इसके अकॉर्डिंग मतलब ओवरऑल मैं आपको बताऊं तो जो आपका आप मान सकते हैं GPAT का Syllabus है, या इनडायरेक्टली मैं अगर बोलूँ फार्माकोलॉजी, देखिए यहाँ पे कोलॉजी का भी पोर्शन है, तो इनडायरेक्टली अगर मैं बोलूँ तो आप मान के चलिए जो भी आपका बी फार्मा में आपने कंप्लीटली पढ़ा है वो सारा का सारा Syllabus रहने वाला है। तो इन शॉर्ट आप मान के चलिए, देखिए अगर आप फार्मेसी के पीजी एडमिशन लेना चाहते हैं तो जो आपने बी फार्मा में पढ़ा है वो सारा का सारा आपको एक बार रिवाइज कर लेना है अपनी टेक्निक से, है ना, अपनी टेक्निक से आपको याद रख लेना है। ये सारा पोर्शन जो है आपका रहने वाला है। तो बस आप एक ही चीज़ याद रखना, पोस्ट कोड। क्या याद रखना है? पोस्ट कोड। क्या है post code? Sir post code जो है हमारा बड़ा यूनिक है और इसको हम अच्छे से याद कर सकते हैं। आपको मैं बता देता हूँ इस पोस्ट कोड के बारे में। तो लास्टली यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड क्या है, P G Q P twenty four. Twenty four पे जो है बहुत अच्छा नंबर है, ट्वेंटी फोर आपको याद रखना है फार्मेसी के लिए। तो जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो भी आपको यहाँ पे याद रखना है, ये पेपर कोड आपका कंटिन्यूसली कौन सी यूनिवर्सिटी में किस हिसाब से चल रहा है वो भी आपको याद रखना है। इन शॉर्ट में आपको मैं देखो यहाँ पे नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी में कौन-कौन से सब्जेक्ट चलते हैं। इसका भी काफ़ी सारा स्टूडेंट का मैसेज था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जो है वो सी यू पी यू एन यानी कि पंजाब यूनिवर्सिटी में चलता है और राजस्थान में चलता है। केमिस्ट्री दो जगह का चलता है, कहाँ कहाँ? पंजाब और राजस्थान में। नेक्स्ट सूटिक्स राजस्थान और साउथ बिहार में, कहाँ पे? साउथ बिहार में चलता है। कोलोजी एच आर यानी कि हरियाणा, पंजाब और आपका साउथ बिहार में चलता है। और नेक्स्ट कोग्नोसी जो है वो आपका पंजाब में चलता है। तो ओवरऑल आप एक पैकेज दे सकते हैं, इस हिसाब से यहाँ पे आपका मास्टर डिग्री जो है वो रनिंग में चलता है। चलिए तो सॉरी, तो चलिए देखिए यहाँ पे यहाँ तक हमने जाना कि भाई कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है आपके रहने वाले हैं, सब्जेक्ट का पेपर जो है, सब्जेक्ट का Syllabus जो है वो किस हिसाब से रहने वाला है। तो Syllabus को इन शॉर्ट में बहुत ही बड़ा है, बट मीन वाला आप मान के चलिए बी फार्म का सारा Syllabus है, बट आप एक अच्छे लेवल तक तैयारी करके जाएंगे। होपफुली आप लोगों ने GPAT की तैयारी की होगी, तो लगभग लगभग यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन क्रैक करने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। इसके रिगार्डिंग अगर प्रीवियसली मुझे कोई पुराना पेपर भी मिलता है CUET का यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी का, क्योंकि आप जानते हैं पहले जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी का अलग-अलग हिसाब से पेपर होता था, अगर कोई पेपर मुझे मिलता भी है तो मैं पूरी कोशिश करूंगा उसको आपके सामने शेयर करने की। यहाँ तक हमने जान लिया सब्जेक्ट कौन सा है, पेपर कोड कौन सा है, ये सारी बातें। और नेक्स्ट अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है इसके रिगार्डिंग तो मुझे कमेंट करें, आने वाले वीडियोस में आपको उसका आंसर जरूर दूंगा। ऐसे ही देख, देखते रहिए pharma regarding news update and vacancy update के लिए, वीडियो लेक्चर्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Keep watching, stay tuned.